स्वागत करता हूं दोस्तों मैं हिदेश गुकता आप सबका आपके अपने चैनल मार्केटिंग फंडास पर दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे आप content optimization कर सकते हैं अपनी website में दोस्तों अगर आप SEO करना चाहते हैं और अगर आपका content सही से optimized नहीं है आपकी website में तो आप कभी भी desired results नहीं पापाऊगे और आपकी ranking आने में भी आपको दिक्कत हो सकती है तो दोस्तों ये वीडियो बहुत जादा important है because content optimization in website is one of the most important factor कि अगर आपको SEO की ranking लानी है website की ranking लानी है तो ये वीडियो ज़रूर देखें और उन सारे steps को follow करें implement करें अपनी website के अंदर ताकि आपकी website rank करें दोस्तों अगर आप SEO के साथ साथ complete digital marketing हम से सीखना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को subscribe कर लें और लोगों पे शियर करें because already 600 वीडियो का latest content है और इस साल 2021 में हम आप लोगों के लिए लगभग 1100 वीडियो लेकर आ रहे हैं और 30-35 नई series लेकर आ रहे हैं ताकि आप लोगों क की digital marketing knowledge और enhance practical in-depth knowledge आप लोगों को दें तो चलते हैं computer screen पे और सीखते हैं digital marketing services के लिए या consultancy के लिए आप मुझे call कर सकते हो हमारी website marketingfundas.com पे जा सकते हो या डेली में अगर आपको digital marketing coaching लेने हैं training लेने हैं मेर से तो आप संपर कर सकते हो सबसे पहले मैं आपको एक दो example देखे बता रहा हूं कि जैसे ये एक blog है ठीक है अब website हो blog हो बड़ उसके अंदर किन बातों का आप ध्यान रखोगे सबसे पहले आपका जो content होता है website में उसमें जो आपकी headings होनी चाहिए ठीक है जैसे आप ये heading देख रहे हो ये बहुत effective होनी चाहिए ठीक है आपका जो content जो लिखा जा रहा है वो पढ़ने में बहुत clear होना चाहिए ठीक है कि easily पढ़ा जा सके readable होना चाहिए उसके अलाबा आपका जो content है वो keyword targeted content होना चाहिए क्योंकि आप जो भी content लिख रहे हैं और जो भी आप titles बना रहे हैं तो उससे related content है तो जो keyword आप SEO में use करेंगे वो keyword जरूर आपके उस particular page पे या content में होना चाहिए ठीक है और दोस्तों जब हम बात करते हैं keyword की तो आज की date में because content को बहुत ज्यादा value दी जारी है तो एक page पे कम से कम आपका 800,000,500 words से लेके और जितना भी आपके पास अच्छा content अविलेबल है उतना एक page भी होना चाहिए ठीक है जितना maximum कर सकते हो बड़ मिनिमम है कि 800,000, 1200 keywords जो words हैं इतने का तो आपका content page पे होना ही चाहिए इसके ऊपर हो तो बहुत अच्छा अब दोस्तों सबसे ज़्यादा confusion यह रहती है कि keyword density क्या है कि मतलब अगर हम for example 1000 words का content लिख रहे हैं ठीक है एक page पे तो उसमें हम कितने keywords डाल सकते हैं तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा लोगो confusion है तो इसका एक बहुत easy formula है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो ठीक है हमने आपके लिए लग से निकाला है अब यहाँ पर क्या आ रहा है 15 का मतलब है 15 keywords divided by 500 words into 100 तो निकलके आया है 0.03 into 100 ठीक है यह निकलके आया डिवाइट करके 0.03 into 100 तो आप दोस्तों यह 3% निकलके है दोस्तों वना 1-2% से लेके maximum 3% की keyword density होने चीए इसका मतलब है कि 100 word का अगर आपका content है तो उसमें 1-2 या 3 maximum keywords होने चीए और वो भी यह नहीं कि आप similar keyword यूज कर दीजिए जैसे मैं आपको example दिखाता हूं हम Google में search करते हैं लाइक हमने search करा digital marketing course in Delhi ठीक है अब यह keyword हमने use करा अब हमारा काम यह है बट ऐसा नहीं कि अगर हमारा 1200 word का content है तो उसमें यह keyword हम दो-तिन बार use करेंगे करना similar type में जिसमें हमने LSI keywords क्या हो दें उसका tutorial भी दे रखा है अपने SEO के अंदर वो भी आप देख सकते हैं तो जैसे कि हम यहां पर आए और यहां पर देखिए अब digital marketing course in South Delhi डिजिटल marketing course in जनपपुरी ठीक है डिजिटल marketing course in नौइडा या digital marketing course institute in Delhi ठीक है तो यह similar मदभ keywords होते हैं जो कि हमें Google suggest करता है अब यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर और बहुत सारे आ रहे हैं ठीक है तो इस तरीके से आप अब यहां पर हम पर एक्जमपल वो हटा देते हैं area ठीक है डिजिटल marketing course हमने डाला ठीक है अब इस से related और आ जाएंगे बेस्ट डिजिटल marketing course आ जाएगा ठीक है ठीक है डिजिटल marketing institute भी आ जाएगा तो इस तरीके से आपको उससे मिलते जुलते और relevant keywords को यूज करना है content के अंदर ठीक है तो इसमें keyword density का ध्यान रखो आप keywords भी similar आप keywords तूल का इस्तमाल कर सकते हो और autosuggest tool का इस्तमाल कर सकते हो या गूगल सजेस्ट होता वे से मैंने हैं डाले डिजिटल marketing course अब यहां पर या रहे है न अपने आपी तो इसको आप गूगल सजेस्ट कहते हैं तो यहां से भी आप keywords का आईडिया ले सकते हो है या फिर आप गूगल keyword planner free keyword planner उसका भी आईडिया ले सकते हो तो इन चीदों का आपको ध्यान रखना होता है उसके अलावा दोस्तों जो आपका content होता है अब जैसे आपको content है ठीक है तो आप content को अगर social media sharing आप चाहों लोगों को कि मतलब आपको content लोग शेयर कर सके आपके page से अगरों को अच्छा लगता है तो वह आप आधकल social media sharing रख सकते हो ठीक है अब आप देखिए दोस्तों जो आपका content होता है जैसे for example हमें एक website ले लेते हैं जैसे यह एक website है ठीक है तो यहां पर हमारी वेबसाइट है इसके अंदर देखिए इसकी जो आप clarity देख रहे हैं जो हमने टाइटल दे रखे हैं इसका content देखिए डिजाइन देखिए तो इस तरीके से website बहुत clean होनी चा देखिए हमने बिल्कुत separate separate headings दे रखी है ठीक है अब यही website मैं mobile के size में करता हूं इसको हम responsive कहते हैं दोस्तों ठीक है mobile का जो size होता है अब mobile के हिसाब से देखिए सारा इस्ट हो गया ठीक है तो इस तरीके से इसको responsive website कहते है तो आपका content जब mobile पे ठीक है कोई देख रहा हो तो वो भी बिल्कुल clear दिखना चाहिए उसको right यह left यह and large ना करना पड़े तो mobile में भी content के उतनी clarity आने चाहिए जितनी आप भी desktop यह tablet पे आ रही है ठीक है और जब आपका content होता है उसके शुरवात के जो 100 keywords होते हैं ठीक है जो 100 words होते हैं sorry ठीक है 100 words में ही आपके keyword होने चा suggestion है ठीक है जनरली लोग इसी तरीके से apply करते हैं और यह आपको benefit भी देगा ठीक है अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यह हमारा content है अब content में यहाँ पर कुछ आप keywords देख सकते हो लाइक यूजवेट अब है कि मैं जब यहाँ पर click करूंगा और अपनी website के ही मैं किस से related और चीज़ें और material मिले ठीक है और अगर मैं यहाँ पर click करता हूं और मैं किसी और website पर redirect हो जाता हूं तो उसको outbound या external link भी कहते हैं जो कि हमने इस website से दूसकी website भीज़ गया जहां पर उसको relevant चीज मिली जिसको तलास कर रहा था ठीक है यह content वैसा मिला तो यह भी related मैं उस और page पर और भैतर information हो बहाँ पर अगर मेरे को भीजा जा रहा है और मैं को content अच्छा लगता है तो मैं और ज्यादा time spend कर रहा हूं तो यह SEO के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि mouse ratio मारे कम कर देता है ठीक है तो अब दोस्तों इसके साथ साथ एक चीज़ और धान र और ज्यादा उसको देखते हैं attract होते हैं प्लस images को भी keyword दीजिए मतलब all tag दीजिए को images को Google track नहीं करता है उसको आप अगर नाम देते हो all tag देते हो तो उससे भी image optimization और यह भी on page का एक part होता है ठीक है image optimization तो Google उस नाम को पढ़ता है वो image भी फिर Google search में आना शुरू हो जात है जो कि आप Google का जब क्या कहते हैं पर SEO करते हैं या किसी भी search engine पर SEO करते हैं तो इन सब चीजों का आप ध्यान रखे content optimization is the king और Google के जो भी 9 algorithm से updates आते हैं उन पर जरूर नजर रखिए और उनके accordingly time to time to changes है उनको apply कीजिए तो content हमेशा से king था है और रहेगा content पे जो जो मैं आ पाते बताईए अगर इनका ध्यान शुरुवात से रखोगे तो आपको बहुत help मिलेगी on page optimization में और आपकी SEO के ranking भी भैतर होगी तो दोस्तों आज हमने content optimization के बारे में जाना उमीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा आप हमें comment section में comment करके बता भी सकते हैं दोस् channel के थ्रू जो number दिये हुए उन पर आप call कर सकते हो thank you for watching marketing fundals